अस्सलाम वालेकुम। तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम लोग Urdu grammar में ism e alam पढ़ने वाले हैं। है ये टॉपिक छोटा सा लेकिन बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड भी नहीं है, आसान है, आसानी से समझ में आ जाएगा आप लोगों को। लेकिन है ये सभी टॉपिक बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट। ऐसा हो ही नहीं सकता है कि आप लोग के एग्ज़ाम में इस टॉपिक से क्वेश्चन पूछे ही ना। हंड्रेड परसेंट नो डाउट इस टॉपिक से आप लोग के एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछा जाता है, कोई इसमें शक ही नहीं है, हंड्रेड परसेंट पूछा जाता है, वो भी नहीं तो हर साल। इसीलिए ये टॉपिक पढ़ना आप लोगों के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है और इसीलिए आप लोग वीडियो को अंत तक बिना स्किप किए देखिएगा और हर एक बात को समझिएगा। So without any delay let's go to start. और हाँ, स्टार्टिंग में ही आप लोग वीडियो को शेयर कर दें अपने पड़ोसी, अपने दोस्तों के पास, जितने भी आप लोगों के रिश्तेदार हैं, चाहो तो आप शेयर कर दें, स्टेटस वगैरह लगा दें, ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सकें, उनका भी भला हो। और उसके साथ साथ अगर आप लोग चैनल पर नए नए आए हुए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और नोटिफिकेशन बेल को दबा दीजिएगा। उससे होगा ये कि मेरी रोज़ आने वाली ऑल वीडियो का ऑल नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचेगा। ठीक है, अब चलिए स्टार्ट करते हैं। Urdu qawaid में हम लोग पढ़ने वाले हैं ism e alam की किस्मों को। Ism e alam मैं आप लोगों को इसके पहले वाले वीडियो में ऑलरेडी बता चुकी हूँ किसे कहते हैं, क्योंकि इस्म मारफा की सात किस्में थी। ism e alam, ज़मीर, इशारा, मौसूल, मुज़ाफ़, माहूद और मुनादा। तो वो सात किस्में हम लोग इसके पहले वाले वीडियो में पढ़ चुके हैं और उसी में हम लोग ism e alam पढ़े थे। एक बार फिर से यहाँ पर आप लोगों को रिमाइंड कर दे रही हूँ, ism e alam किसी भी शख्स के ख़ास नाम को कहते हैं, यानी कि इंसान के ख़ास नाम को कहते हैं ism e alam। अब जो इंसान का ख़ास नाम है ना, उसको पांच हिस्सों में डिवाइड कर दिया गया है, यानी कि ism e alam के पांच टाइप होते हैं। कितने टाइप? तो पांच टाइप, पांच किस्में होती है ism e alam की, यानी कि इंसान के ख़ास नाम को पांच हिस्सों में डिवाइड कर दिया गया है। इसका मतलब ये है कि इंसान का जो ख़ास नाम होता है उसके पांच टाइप होते हैं। ठीक है, पहला है Khitab, दूसरा है Laqab, तीसरा है takhallus, चौथा है Kunniyat और पांचवा है Urf. किसे कहते हैं इसको चलिए समझते हैं। सबसे पहले Khitab. Khitab किसे कहते हैं? Khitab वह ism e alam है या फिर वह ख़ास नाम है जो किसी की खूबी या फिर कमाली के बदले सरकार की तरफ से वो नाम दिया गया हो। जैसे कि आपने कोई अच्छा काम कर दिया, आपके अंदर कोई कला है, कोई खूबी है, आपने कोई कमाल कर दिया, जिसके वजह से सरकार ने आपको एक स्पेशल नाम दे दिया, तो उसी नाम को जो सरकार आपको स्पेशल यानी कि गवर्नमेंट आपको एक स्पेशल नाम देगी, खास नाम देगी, उसी नाम को कहा जाएगा क्या? Khitab. तो शमसुल उलमा, पद्मश्री, राय बहादुर, रुस्तम ज़मा वगैरह वगैरह, ये जितने भी नाम हैं ये क्या है? Khitab है, जो कि सरकार के तरफ से दिया जाता है। ठीक है, और दिया भी गया है।
अब देखिए दूसरा है Laqab. I hope आप लोगों को khitab समझ में आ गया होगा। अगर समझ में आ रहा है चीज़ें तो कमेंट में लिखकर बताएं, इस तरह हमें पता चलेगा कि हाँ आप लोगों को हर एक एक पॉइंट समझ में आ रहा है, ठीक है। दूसरा है Laqab. Laqab किसे कहते हैं? वह ख़ास नाम जो खूबी या फिर कमाली के बदले सरकार की तरफ से नहीं बल्कि आवाम की तरफ से दिया जाए, यानी कि जनता की तरफ से। Khitab और Laqab में बस इतना ही अंतर है कि Khitab वह ख़ास नाम जो किसी खूबी या फिर कमाली के बदले आपने कोई अच्छा काम किया तो सरकार आपको नाम दे दे तो उसको कहते हैं Khitab. लेकिन Laqab उस नाम को कहते हैं जो खूबी या कमाली के बदले जनता, आवाम आपको नाम दे, उस नाम को कहते हैं क्या? Laqab कहते हैं। आपने कोई अच्छा काम कर दिया, कोई कमाल कर दिया, आपके अंदर कोई हुनर है, काबिलियत है जिसका आपने यूज़ कर दिया, आवाम की मदद कर दी, आवाम खुश होकर, जनता खुश होकर आपको एक नाम दे दी, तो उसी नाम को कहा जाता है Laqab. जैसे कि बुलबुल हिंद, बाबाए उर्दू, मूसा कलीमुल्लाह वगैरह वगैरह, ये सब क्या है? ये सब Laqab है जो कि आवाम की तरफ से दिया जाता है। तो देखिए यहाँ पर जो इसका डेफिनेशन लिखने के बजाय डायरेक्ट यहाँ पर सरकार में लिख दी हूँ। Khitab किसे कहते हैं? जो सरकार की तरफ से नाम दिया जाए। Laqab किसे कहते हैं? जो खूबी कमाली के बदले आवाम की तरफ से दिया जाए। बस इसी तरह मैं लिख दी हूँ, डेफिनेशन पूरा नहीं लिखी हूँ, लेकिन अगर आप लोग लिखना चाहते हैं डेफिनेशन, परिभाषा लिखना चाहते हैं तो लिख सकते हैं कि वह ख़ास नाम या फिर वह इस्म मारफ़ा जो किसी खूबी या फिर कमाली के बदले सरकार की तरफ से दिया जाए उसे Khitab कहते हैं। और वह ख़ास नाम या फिर वह Ism e alam या फिर वह इस्म मारफ़ा जो किसी खूबी या कमाली के बदले आवाम की तरफ से दिया जाए उसे कहते हैं Laqab. आप लोग परिभाषा लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। आगे बढ़ते हैं। तीसरा, अभी जो मैं परिभाषा बोली ना, आप लोग स्लो करके वीडियो को स्लो और फास्ट करने का ऑप्शन आता है। वीडियो को ये वीडियो के कोने में यहाँ पर थ्री डॉट दिखाई देगा आप लोगों को, वहाँ पर क्लिक करेंगे तो स्पीड बढ़ाने और घटाने का ऑप्शन आता है, तो बढ़ा घटा सकते हैं। और अगर आपको लग रहा है कि मैं बहुत ज़्यादा फास्ट बोल रही हूँ तो स्लो कर सकते हैं, स्लो लग रहा है आप लोगों को कि मैं स्लो बोल रही हूँ तो आप लोग फास्ट भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो आप लोग स्लो फास्ट कर लीजिए और डेफिनेशन को लिख लीजिएगा स्लो करके, ठीक है। और अगर आप लोगों को धुंधला दिखाई दे रहा है, क्योंकि बहुत सारे लोगों का कमेंट आता है कि बोर्ड पर जो मैं लिखती हूँ वो धुंधला दिखाई देता है, तो आप लोग क्वालिटी बढ़ा लीजिए, या फिर जूमिंग का भी ऑप्शन जो है ना यूट्यूब ने डाल दिया है, तो यूट्यूब ने बहुत सारे फीचर्स दिए हैं वीडियोज़ पे, तो आप लोग उस फीचर्स का फ़ायदा उठाइए। चलिए आगे बढ़ते हैं, takhallus समझते हैं। Takhallus किसे कहते हैं? जो शायर लोग होते हैं ना, जब शेर व शायरी लिखते हैं तो उस दौरान अपने नाम को एक छोटा, अपने नाम का एक छोटा सा हिस्सा यूज़ करते हैं। अब कोई वो अपने नाम ही का छोटा सा हिस्सा ज़रूरी नहीं है कि यूज़ करेंगे, वो कोई भी एक छोटा सा नाम यूज़ कर देते हैं और उसी नाम को कहते हैं क्या? Takhallus. यानी कि शायर हज़रात जो होते हैं, यानी कि शायर लोग जब शेर व शायरी लिखते हैं तो शेर व शायरी के लास्ट लाइन में वे अपना एक ख़ास नाम यूज़ करते हैं और उसी ख़ास नाम को कहते हैं हम लोग takhallus. जैसे कि मिर्ज़ा असदुल्ला ख़ां ग़ालिब का takhallus क्या है? ग़ालिब। यानी कि मिर्ज़ा असदुल्ला ख़ां ग़ालिब जो है ना, मिर्ज़ा ग़ालिब, वो शेर व शायरी लिखते थे तो अपने शेर व शायरी के लास्ट लाइन में, सबसे लास्ट वाला जो शेर होता है ना, सबसे लास्ट वाले शेर में गालिब नाम का Takhallus यूज़ करते थे, यानी कि अपना एक ख़ास नाम गालिब यूज़ करते थे। तो गालिब क्या हो गया? Takhallus हो गया। Takhallus इसलिए यूज़ किया जाता है शेर व शायरी में ताकि पता चले कि जो शेर लिखा गया है, मतलब शायरी जो लिखी गई है वो किसकी लिखी हुई है। अगर आप लोग गालिब की शायरी पढ़ेंगे तो गालिब की शायरी में गालिब नाम का Takhallus दिखाई देगा। इससे पता चलेगा कि ये जो शायरी है वो मिर्ज़ा गालिब के द्वारा लिखी गई है। तो यही पहचान करने के लिए Takhallus लगाया जाता है। तो इसीलिए शायर हज़रात जो होते हैं वो शेर व शायरी के लास्ट लाइन में, लास्ट शेर में अपना Takhallus यूज़ करते हैं, यानी कि अपना ख़ास नाम यूज़ करते हैं। ठीक है, उसी तरह है अनीस, मीर बबर अली अनीस का Takhallus क्या है? अनीस, आतिश वगैरह वगैरह, ये जितने भी हैं ये सब Takhallus है। Takhallus लिख दी हूँ मैं। आगे बढ़ते हैं, चौथा है Kunniyat. Kunniyat किसे कहते हैं? यहाँ पर मैं ब्रैकेट में क्या लिखी हूँ? ताल्लुक़, यानी कि संबंध, किसी मतलब माँ बाप या फिर बेटे के ताल्लुक़ से जो नाम रखा जाए ना, रिश्ते से जो नाम पुकारा जाता है उसी को कहते हैं Kunniyat. जो नाम रिश्ते के बिना पर, रिश्ते मतलब आपका माँ बाप या फिर बेटा, मतलब माँ बाप या फिर बेटे के रिश्ते के या फिर संबंध से जो नाम पुकारा जाता है उसी को कहते हैं Kunniyat. एग्जाम्पल लेकर समझते हैं। इब्न, इब्न का मतलब होता है क्या? Son, son of, son of. इब्न का मतलब समझिए सन ऑफ, जैसे कि इब्न मरियम सुने होंगे ना, तो इब्न मरियम यानी कि सन ऑफ मरियम। इब्न मरियम किसको कहा जाता है? हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को कहा जाता है। यानी कि इब्न मरियम का मतलब, इब्न का मतलब होता है son, son of, son of. इब्न का मतलब क्या? सन ऑफ। और इब्न मरियम यानी कि सन ऑफ मरियम, यानी कि मरियम का बेटा। तो मरियम का बेटा कौन है? हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को इब्न मरियम बोला जाता है। ठीक है, उसी तरह है उम। उम का मतलब होता है मदर ऑफ। ठीक है, उम कुलसुम सुने होंगे ना, उम कुलसुम यानी कि मदर ऑफ कुलसुम, कुलसुम की माँ। ठीक है, अबुल कासिम सुने होंगे आप लोग। अबू का मतलब होता है फादर ऑफ, अबुल कासिम यानी कि फादर ऑफ कासिम, कासिम के पिताजी, कासिम के अब्बू। ठीक है, तो अब्बू का मतलब क्या होता है? फादर ऑफ। ठीक है, और बिन्नत का मतलब होता है डॉटर, डॉटर ऑफ यानी कि बेटी। तो ये जितने भी, जिस भी नाम के स्टार्टिंग में आप लोगों को इब्न, उम, अब्बू या फिर बिन्नत दिखाई, इन चारों में से कोई नाम दिखाई दे देगा तो आप लोगों को उसको डायरेक्ट Kunniyat टिक कर देना है, क्योंकि आप लोग एग्जाम में क्वेश्चन अब देखिए किस तरह से पूछा जाता है। अगर khitab का पूछेगा तो क्वेश्चन इस तरह से रहेगा कि दर्ज ज़ैल में से khitab कौन है, और कोई भी khitab का एक एग्जाम्पल दे देगा, बाकी तीन ऑप्शन तो गलत रहेंगे, एक में khitab दे देगा तो आप लोगों को पहचानना रहेगा कि khitab कौन है। दर्ज ज़ैल में Laqab कौन है, दर्ज ज़ैल में Takhallus कौन है, यानी कि निम्नलिखित में Takhallus कौन है, तो गालिब का या फिर किसी भी शायर का Takhallus दे सकता है। आप लोगों को पहचानना रहता है कि Takhallus कौन है। और उसी तरह क्वेश्चन पूछता है कि दर्ज ज़ैल में Kunniyat कौन है, और आप लोगों को पहचान करना होगा कि Kunniyat चार ऑप्शन में से कौन है। तो जिस भी ऑप्शन में आप लोगों को इब्न उम या फिर अबू बिन्नत जैसा नाम दिखाई दे, स्टार्टिंग में ये लगा हुआ दिखाई दे, उसको आप लोगों को तुरंत टिक कर देना है बिना सोचे समझे। जिस भी नाम के स्टार्टिंग में इब्न लगा हो, उम लगा हो या फिर अबू लगा हो या फिर बिन्नत लगा हो, तो उसको क्या कर देना है, Kunniyat टिक कर देना है, ठीक है। तो इब्न से इब्न, इब्न का मतलब मैं आप लोग को बता दी, सन ऑफ यानी कि इब्न, इब्न मरियम, उम कुलसुम, अबुल कासिम। बिन्नत का मतलब होता है डॉटर ऑफ बिन्नत मुबारक, मुबारक की लड़की, डॉटर ऑफ मुबारक, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, Urf. Urf किसे कहते हैं? ये तो बहुत ज़्यादा आसान है। खूबी या नुक्स के वजह से जो नाम लोग बचपन से ही पुकारते आ रहे हों उसी नाम को कहते हैं हम लोग Urf. भले ही आपका रियल नेम दूसरा है, आपका असल नाम है, लेकिन असल नाम को छोड़कर एक अलग से नाम बचपन से ही पुकारा जाता आ रहा हो आपके खूबी नहीं तो नुक्स की वजह से, तो उसी नाम को कहते हैं क्या, Urf, याद रखना है। तो जैसे कि कोई बचपन से ही लंगड़ा है, ठीक है, तो उसको लोग लंगड़ा बुलाने लगते हैं, लंगड़ा, ए लंगड़ा इधर आओ, लंगड़ा लंगड़ा बुलाने लगते हैं। कोई बचपन से बहुत ज़्यादा खूबसूरत है लड़की, तो उसको गुड़िया लोग बोलने लगते हैं, गुड़िया की तरह खूबसूरत लग रही है, ए गुड़िया इधर आओ, तो गुड़िया खूबसूरत है तो गुड़िया, ठीक है। उसी तरह बहुत सारे एग्जाम्पल मैं यहाँ पर लिख दी हूँ, पप्पू, मिट्ठू, गुड़िया, लंगड़ा, गुंगा, छोटू, मोटू, लंबू, पतलू, ये सब क्या है, ये सब है क्या, Urf, जो कि असल नाम के, असल नाम को छोड़कर अलग से ये नाम बचपन से ही पुकारा जाता है, किसी खूबी नहीं तो नुक्स के वजह से। तो पप्पू हो गया, मिट्ठू, कोई मतलब मीठा बोलता है तो उसको मिट्ठू, गुंग, गुड़िया, लंगड़ा, कोई गूंगा है तो उसको गूंगा ही बुलाया जाता है, असल नाम उसका नहीं लिया जाता है। छोटू, लंबू वगैरह ये सब आप बोल सकते हैं देहात में चलता है, जो गांव एरिया होता है ना वहाँ पर ये सबसे ज़्यादा चलता है। गांव के लोग असल नाम को छोड़कर उसी की खूबी या फिर कमा, खूबी नहीं तो नुक्स के बिना पर ही नाम पुकारते हैं। तो ये हो गया क्या, Urf. I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि Urf किसे कहते हैं। क्या आपका भी कोई Urf है तो ज़रूर कमेंट में लिखकर बताइएगा। आप लोगों को आपके असल नाम के अलावा आपके माता पिता या फिर आपके घर वाले क्या अलग से एक नाम पुकारते हैं बचपन से ही, उस नाम को कमेंट में लिखकर ज़रूर बताइएगा कि आपका Urf क्या है, ठीक है। चलिए आज के इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। फ़िलहाल मेरा कोई Urf नहीं है, ठीक है। <laughs> लगता है मेरे फैमिली वालों को मेरे अंदर ना तो कोई खूबी दिखाई दी और ना ही कोई नुक्स यानी कि कमी दिखाई दी। खैर कोई बात नहीं है, Urf नहीं है तो ही अच्छा है, ठीक है। तो चलिए आज के इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। हर एक पॉइंट अगर आप लोगों को समझ में आए, जो कुछ भी मैं आप लोगों को समझाई समझ में आए तो कमेंट में लिख कर बताएं कि हाँ चीज़ें समझ में आ गई है, और वीडियो को फटाफट लाइक करें। जो कुछ भी मैं आप लोगों को समझाती हूँ अगर समझ में आता है तो तुरंत लाइक कर दिया करें और शेयर कर दें अपने पड़ोसी, अपने दोस्तों के पास, जितने भी आप लोगों के रिश्तेदार हैं अभी तक आप लोग शेयर नहीं किए तो फटाफट शेयर मारिए और स्टेटस वगैरह लगा लीजिए ताकि सभी लोगों का भला हो, वो लोग भी इस वीडियो का लाभ उठा सके, ठीक है।
और अगर आप लोग चैनल पर नए नए आए हुए हैं, मेरी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और नोटिफिकेशन बेल को दबा लीजिएगा। उससे होगा ये कि मेरी रोज़ आने वाली ऑल वीडियो का ऑल नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचेगा। चलिए आज के इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।